हेलो एवरीवन, ये वीडियो है Bihar STET court case update के ऊपर। Bihar STET को आज डेढ़ साल हो गया और इस मामले में जो सस्पेंस है, जो अनसर्टिनिटी है, वो आज भी वैसे ही बना हुआ है जैसे कुछ महीने पहले तक हुआ करता था। तो आज के लिए यही अपडेट है कि आज 21-22 को शायद इस कोर्ट केस को सुना जाना था। मैंने आपको सुबह भी वीडियो क्रिएट करके दिखाया था कि 41 नंबर पर ये केस लिस्टेड है और अब अभी आपने स्क्रीन पर देखिए दो पंद्रह का टाइम अभी भी हाई कोर्ट की वेबसाइट में दिखा रहा है। पर कोर्ट के मैनेजमेंट की गलती के कारण जो केस सेकंड हाफ में सुना जाना था, दो पंद्रह के बाद सुना जाना था, वो पहले ही सुन लिया गया। उसकी बारी जो थी, उसका जो टर्न था वो पहले ही आ गया और उस टाइम पर सरकारी जो वकील थे, एजी जो थे, वो अवेलेबल नहीं हो पाए। तो यहाँ पर जो मिस्टेक है वो आप सरकारी वकील का, एजी की गलती आप नहीं मान सकते हैं, ये कोर्ट के मैनेजमेंट की गलती है। अगला डेट 28 तारीख का दिया जा रहा था, जिस तरह की खबरें निकल के आ रही हैं, पर 28 तारीख का डेट पिटिशनर के वकील उस दिन अवेलेबल नहीं थे। अब ऐसी खबर है कि ये केस को 4 तारीख को, मतलब 4 फरवरी को, मतलब ऑलमोस्ट ये 15 दिन के आसपास का डिले हो गया। आज से आज से 15 दिन का ये डिले हो गया। 4 फरवरी को इस केस को सुना जाएगा दोबारा। अब 4 को इसकी सुनवाई होगी कि नहीं होगी, उस दिन भी तारीख पे तारीख पड़ेगी या क्या होगा, वो 4 तारीख को ही पता लगेगा। पहले से कह देना कि इस तारीख को केस सुना ही जाएगा और कोई फैसला निकल के आ ही जाएगा, ये बहुत मुश्किल है। ये अब उसी दिन पता लगेगा कि उस दिन पर ये केस कितने नंबर पर लिस्टेड रहता है और उस दिन भी कोई अड़चन तो नहीं आ जाती है। पर इस पूरे मामले में एक जो बहुत अच्छी बात है, एक पॉजिटिव बात है कि इस बार सरकार या बोर्ड एक्टिव दिख रही है कि इस मामले को सॉर्ट आउट किया जाए, इस केस को रफा दफा किया जाए, क्योंकि जिस तरह से काउंटर एफिडेविट दिया गया है उससे तो साफ दिखता है कि सरकार अब एक्टिव है। और आज भी अगर सरकारी वकील नहीं आए हैं तो इसमें उनकी कोई गलती नहीं थी, जो केस बाद में सुना जाना था उसको पहले कर दिया गया, इस कारण से वो नहीं आ पाए। तो अभी के लिए इतना ही है, बाकी इस बीच में कोई बड़ी खबर आई तो भी आपको अपडेट करेंगे। 4 तारीख को क्या होगा वो भी किसी से छुपा हुआ नहीं रहेगा, वो भी वेबसाइट पर आ जाएगा और खबर फैल जाएगी। रही बात दूसरे केस की, जो मैथ वाला केस है, मैथ वाले केस में क्या हो रहा है कि जो उसके पिटिशनर हैं वो उस केस को सीक्रेट रखने की या उसको थोड़ा छुपा के रखने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनके अप्रोच से यही लगता है वो चीज़ें कब सुनवाई होगी या उस केस के बारे में ज़्यादा जानकारी निकल के नहीं आ पाती है। पर उस केस के बारे में जानना ज़रूरी है क्योंकि STET का आगे क्या होगा वो उस पर भी डिपेंड करता है। ये दो केस का रिजॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। तो अपनी तरफ से कोशिश करेंगे कि उस केस के बारे में भी जानकारी इकट्ठा किया जाए और कोई खबर अगर वहाँ से भी निकल के आती है उस केस के बारे में तो आपको बताया जाए। लेकिन पचासी बीस के बारे में यही खबर थी कि अब इस केस को 4 तारीख को सुनवाई होगा, तो 15 दिन के लिए वेट कीजिए। कोई अपडेट बीच में आया तो आपको अपडेट करेंगे। अभी के लिए इतना ही, thank you.